हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई। तो कैसे हैं आप सब? आज हम देखने जा रहे हैं बिहार पॉलिटेक्निक के केमिस्ट्री के बारे में। केमिस्ट्री में देखिए, हम आज देखेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा परिवर्तन। इसके पहले हम देख चुके हैं पदार्थ की प्रकृति के बारे में, परमाणु संरचना के बारे में, रेडियो सक्रियता के बारे में, रासायनिक बंधन के बारे में, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण के बारे में, रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक संकेत सूत्र एवं समीकरण, परमाणु द्रव्यमान इकाई या फिर मोल संकल्पना के बारे में, और लास्ट हम देखे थे गैसीय नियम के बारे में। आज हम देखेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा परिवर्तन के बारे में। चलिए देखते हैं। देखिए, ये जो टॉपिक है यह टेंथ टॉपिक है, वह है रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा परिवर्तन। फर्स्ट इसमें टॉपिक आता है वह है रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा। ऊर्जा क्या चीज़ होता है? जैसे देखिए, एक होता है बंधन ऊर्जा, इसको बॉन्ड एनर्जी बोलते हैं। होता क्या है बॉन्ड एनर्जी? जब किसी पदार्थ के एक मोल अणुओं को या फिर एक मोल अणुओं को परमाणुओं में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊर्जा को उस पदार्थ उस पदार्थ के बंधन ऊर्जा कहते हैं। इसको इस प्रकार से भी, भी लिख सकते हैं, एक मोल किसी भी पदार्थ के एक मोल अणुओं को या फिर सिर्फ एक मोल अणुओं को परमाणुओं में बदलने में परमाणुओं में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊर्जा ही बंधन ऊर्जा है। बंधन ऊर्जा जो है वह किलो जूल प्रति मोल में माप, मापा जाता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला आता है वह है प्रकाश रसायन, फोटो केमिस्ट्री। इसमें होता क्या है कि कोई भी जब प्रकाश रहता है, प्रकाश ऊर्जा के अवशोषण से संपन्न होने वाली अभिक्रिया को प्रकाश अभि रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जब प्रकाश ऊर्जा जो रहता है उसको अवशोषित कर लेता है, जैसे सौर प्लेट है वह अवशोषित करता है उस ऊर्जा को और उस ऊर्जा को ही रासायनिक रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है, उसी को प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। इसमें जैसे देखिए आयोडीन है, ये जो है प्रकाश में उपस्थित रहता है तो यह दो परमाणु में टूट जाता है, एक, एक अणु जो है वह दो परमाणु में टूट जाता है। अब अगला जो आता है वह विद्युत रसायन सेल। यह जो है सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है इस, इस चैप्टर में। इसको गैल्वेनिक सेल भी बोलते हैं या फिर वोल्टा सेल भी बोलते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें कैथोड पर, कैथोड जो है, कैथोड को प्लस बोलते हैं, ठीक है, इसमें उल्टा रहता है, एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें उल्टा रहता है गैल्वेनिक सेल, सीसा संचायक सेल या फिर विद्युत अपघटन, विद्युत अपघटन सेल में ये इसमें जो है उल्टा रहता है, कैथोड जो पॉजिटिव रहता है और एनोड जो है एनो, एनोड जो है वह नेगेटिव रहता है। इसमें जिंक, देखिए एक बीकर लिया, लिया गया है जिसमें जिंक सल्फेट डाला गया है और जिंक के छड़ है, ये जिंक के छड़ है, जिंक के छड़ है इसलिए जिंक का ही विलयन डाला गया है, जिंक सल्फेट। इसमें कॉपर का छड़ है और इसलिए इसमें जो है कॉपर का ही विलयन डाला गया है, कॉपर सल्फेट। और दोनों को एक ये जो है ये लवण सेतु इसको बोलते हैं, लवण सेतु से मिलाया गया है। तो इसमें जो धारा प्रवाहित होता है वह कैथोड कैथोड जो है इसमें प्लस हो जाता है। जैसे देखिए जिंक जो है वह दो इलेक्ट्रॉन मुक्त करके जिंक प्लस दो बनता है और कॉपर जो है वह दो इलेक्ट्रॉन लेकर कॉपर, देखिए जो विलयन में कॉपर सल्फेट के विलयन में जो कॉपर है वह दो इलेक्ट्रॉन लेकर कॉपर जो है वह कॉपर के छड़ पर जमा होते जाता है। और यहाँ इसका जो फुल अभिक्रिया होता है वह है जिंक जो है इसको जोड़िएगा तो जिंक जो है कॉपर प्लस टू आयन से अभिक्रिया करके zinc plus two ion plus copper बनता है। यह ध्यान रखिएगा। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि विद्युत अपघटन में या फिर सीसा संचायक सेल में हमेशा एनोड पर ही इलेक्ट्रॉन का मुक्त होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। इलेक्ट्रॉन का मुक्त होना एनोड पर ही होता है। अगला है शुष्क सेल या फिर ड्राई सेल। ड्राई सेल में देखिए क्या होता है, इसका संरचना याद रखिएगा। इसमें देखिए ये जो ये जो दिख रहा है आपका लाल कलर से, ये कार्बन के छड़ है और कार्बन के छड़ को ही एनोड बनाया जाता है, यानी माइनस बनाया जाता है। और यहाँ देखिए ये जो दिख रहा है, यहाँ से देखिए ये जो ब्लू कलर से हम कर रहे हैं, ये जो दिख रहा है एक मोटा सा चादर है जिंक का, और जिसको कि कैथोड बनाया जाता है, यानी प्लस बनाया जाता है। और देखिए ये एम एन ओ टू में M N O two E सोर, M N O two E सोर, ये जो है एक प्रकार के मिश्रण होता है, इसको भरा जाता है और N H four C L को भी भर दिया जाता है शुष्क सेल में, यह भी ध्यान रखिएगा। अगला जो आता है वह है संचायक सेल या फिर स्टोरेज सेल, सीसा संचायक भी बोलते हैं इसको। इसमें देखिए लेड होता है, कैथोड पर लेड होता है, एनोड पर लेड ऑक्साइड होता है, और इसका विलयन जो रहता है वह H two S O four होता है, जलीय विलयन। H two S O four के विलयन में लेड और लेड ऑक्साइड रहता है, यह भी ध्यान रखिएगा। यहाँ तक जो है आपका पूरा चैप्टर समाप्त हो गया थ्योरी। अब आगे से हम देखेंगे इसका वस्तु वस्तुनिष्ठ प्रश्न। चलिए देखते हैं। फर्स्ट है, वह सेल जिसमें विद्युत धारा का उत्पादन रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होता है कहलाता है वैद्युत अपघटन, विद्युत रासायनिक सेल, तो विद्युत रासायनिक सेल। इसका राइट आंसर होगा ए। सेकेंड क्वेश्चन है, किसी वैद्युत अपघटन से होकर विद्युत प्रवाह किसके गमन के कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के, प्रोटॉन के, आयनों के या फिर परमाणुओं के। तो विद्युत अपघटन से होकर विद्युत प्रवाह जो होता है वह आयनों के प्रवाह के कारण होता है, ना कि इलेक्ट्रॉन के, यह भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है वह है वैद्युत अपघटन में अवकरण होता है। वैद्युत अपघटन में अवकरण जो है वह कैथोड पर होता है, कैथोड पर होता है अवकरण। यहाँ पे जैसे ध्यान दीजिएगा, विद्युत संचायक सेल में अवकरण जो है वह कैथोड पर होता है, यानी अवकरण यानी जो है इलेक्ट्रॉन का मुक्त होना। कैथोड पर जिंक जो है वह दो इलेक्ट्रॉन मुक्त करके जिंक प्लस दो आयन में बदल जाता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ देखिए। अब अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन होगा एक मोल बंधनों को तोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा को कहते हैं, बंधन को तोड़ने के लिए तो बंधन ऊर्जा। अब अगला क्वेश्चन है वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है एनोड पर, कैथोड पर, कैथोड एवं एनोड पर, तो एनोड पर ऑक्सीकरण या ऑक्सी, यहाँ ध्यान दीजिएगा अवकरण हम पीछे बताए थे, कैथोड पर वैद्युत अपघटन में अवकरण जो है वह कैथोड पर होता है। अवकरण को अपचयन भी बोलते हैं। अब अपघटन को वैद्युत अपघटन में अपघटन में अवकरण होता है तो कैथोड पर, और वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है तो एनोड पर। यह भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा दो शब्द आया है, एक तो आया है ऑक्सीकरण, एक आया है ऑक्सीकरण आएगा या फिर आया, आया है, और इसको बोलते हैं उपचयन। इसमें क्या होता है, इसमें जो है इलेक्ट्रॉन का, इसमें यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसमें जो है इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का ग्रहण किया जाता है, ग्रहण किया जाता है। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सेकंड जो टॉपिक पॉइंट है वह है अवकरण। अवकरण या फिर इसको बोलते हैं अपचयन, उपचयन नहीं, इसको अपचयन बोलते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है इसमें इलेक्ट्रॉन का त्याग किया जाता है, त्याग किया जाता है। तो इस तो इस पॉइंट में जैसे ध्यान दीजिएगा, इसमें थर्ड क्वेश्चन में बोल रहा है आपको कि वैद्युत अपघटन में अवकरण होता है, अवकरण यानी इलेक्ट्रॉन का त्याग किया जाता है। तो देखिए पीछे हम बताएँ आपको वैद्युत अपघटन, वैद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन का त्याग किस पे होता है, जिंक। जिंक जो है दो इलेक्ट्रॉन त्याग के जिंक प्लस टू में बनता है, किस पे बनता है तो कैथोड पर। इसका राइट आंसर होगा कैथोड, यहाँ पे कैथोड मारे। इसी प्रकार अब अगला जो क्वेश्चन फाइव नंबर क्वेश्चन है वह है वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सीकरण हम बोले हैं इलेक्ट्रॉन का ग्रहण, ग्रहण किस पे किया जाता है तो यहाँ देखिए इलेक्ट्रॉन का ग्रहण, देखिए कॉपर जो है वह दो इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करके कॉपर में, कॉपर प्लस टू आयन जो है वह दो इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करके कॉपर में बदल जाता है यहाँ पे इस क्षण पे, तो यानी एनोड पर जो है इलेक्ट्रॉन का ग्रहण किया जाता है। इसलिए एनोड पर जो है, एनोड पर जो है ऑक्सीकरण होता है और कैथोड पर जो है वह अवकरण होता है। अब अगला क्वेश्चन है वह है जस्तीकृत लोहा। जस्तीकृत लोहा वह है जिसकी बाहरी सतह पर एक पतली तह चढ़ी रहती है। यह कौन है? क्रोमियम, जस्ता की, एल्यूमिनियम की या निकेल की। जस्तीकृत लोहा यानी जस्ता की परत चढ़ी रहती है उस पर। सिंपल सा क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी धातु को वायु में खुला छोड़ देने पर उसका संक्षारण नहीं होता? स्टेनलेस स्टील का, रेत का, पीतल का, हीरा का। इसका जो राइट आंसर होगा वह है वह है सी, रेत का। ये धातु है। रुकिए, इसका जो राइट निम्नलिखित में से कौन सी धातु को वायु में खुला छोड़ देने पर उसका संक्षारण नहीं होता? रेत का, स्टेनलेस स्टील का, पीतल का, हीरा का। देखिए, हीरा तो धातु नहीं है, पीतल और स्टेनलेस स्टील, तो पीतल का हो सकता है, स्टेनलेस स्टील का नहीं होता, यह भी ध्यान दीजिएगा। आपका बुक में जो है वह गलत ऑप्शन दिया, गलत आंसर दिया हुआ है, आप यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है वह है, दो परमाणुओं के बीच बने बंधन के फलस्वरूप प्राप्त ऊर्जा को कहा जाता है आबंध ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा वह है आबंध ऊर्जा। आबंध किस लिए बोले हैं? दो परमाणुओं के बीच बने बंध को, यानी बंध बनाए तो उसको आबंध ऊर्जा कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक मोल पदार्थ के जलने से उत्पन्न ऊष्मा को कहा जाता है दहन की ऊष्मा, घोल ऊष्मा, गठन ऊष्मा या फिर कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है दहन की ऊष्मा। गठन की ऊष्मा नहीं, बनने की बनने की प्रक्रिया में गठन की ऊष्मा होगा, लेकिन जलाने की प्रक्रिया में दहन की ऊष्मा। अब H two plus C L two जो है एच सी एल बनाता है, यह कैसा अभिक्रिया है? संयोजन अभिक्रिया, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस अभिक्रिया इस अभिक्रिया में जो है वह प्रकाश की उपस्थिति आवश्यक है, इसलिए यह जो है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया होगा। अब अगला अभिक्रिया, अब अगला क्वेश्चन है, किसी वैद्युत अपघटन से विद्युत धारा प्रवाहित है, इलेक्ट्रॉनों के कारण, आयनों के कारण, प्रोटॉनों के कारण या इनमें से कोई नहीं। हम पीछे बताए हैं ये आयनों के कारण होता है, इलेक्ट्रॉन के कारण नहीं होता है। वैद्युत अपघटन में विद्युत का प्रवाह आयनों के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, लोहे को निम्न में कौन सा पदार्थ बनाकर उसके संक्षारण को रोका जाता है? Stainless steel, ferric oxide, ferric chloride या फिर कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है स्टेनलेस स्टील। अगला क्वेश्चन है, अभिकारकों को सामान्य अवस्था से उत्तेजित अवस्था में लाने के लिए आवश्यक ऊर्जा को कहते हैं बंधन ऊर्जा, सक्रियण ऊर्जा या फिर गतिज ऊर्जा या फिर सौर ऊर्जा। इसका जो राइट होगा वह है संक्रियण ऊर्जा।
अभिकारकों को समान अवस्था से उत्तेजित अवस्था में लाने के लिए जो जो ऊर्जा आवश्यक होती है उस ऊर्जा को संकीर्ण ऊर्जा बोलते हैं, ध्यान रखिएगा ये। अगला क्वेश्चन है वह है H two plus O two जो है मिलकर एच टू ओ बनाता है, प्लस चार सौ तिरासी किलो जूल अभिक्रिया अभी किलो जूल जो ऊर्जा है वह मुक्त करता है। इस अभिक्रिया में जूल के गठन की ऊष्मा का मान है, जूल के गठन की ऊष्मा का मान कितना है, तो इसमें यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा दिया दो सौ इकतालीस दशमलव पाँच किलो जूल है। जूल के गठन की ऊष्मा का नियम क्या बोलता है कि देखिए दो अणु है ना हाइड्रोजन से और यहाँ दो अणु जल बन रहा है, तो एक अणु जल बनने के लिए दो अणु जल बन रहा है, इतना दे रहा है गठन की ऊष्मा, तो एक अणु जल बनने के लिए इसका आधा देगा तो आधा इतना होगा। अगला क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के वन बाई टू मोल को ऑक्सीजन में पूर्ण स्वरूप से जलाने पर एक सौ बानवे दशमलव पाँच के जी किलो जूल ऊष्मा मुक्त होती है। पदार्थ की दहन ऊष्मा है, आधा मोल को जलाने पर, एक मोल को जलाने पर कितना होगा, इसका दुगना कर दीजिएगा वही होगा। इसका दुगना करने पर कितना आता है, देखिए किसी पदार्थ के एक बटा दो मोल को ऑक्सीजन में, यहाँ ध्यान दीजिएगा इसका अभिक्रिया लिखते हैं। मान लीजिए कोई पदार्थ है उसका दो मोल को ऑक्सीजन में ओ टू में जलाने पर ऊष्मा मुक्त होता है, ऊष्मा मुक्त होता है कितना, तो एक सौ बानवे दशमलव पाँच किलो जूल। पदार्थ की दहन ऊष्मा क्या होगा, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, तीन सौ पंचानवे किलो जूल। किस प्रकार होता है, जैसे यहाँ ध्यान से देखिएगा। गठन ऊष्मा होता क्या है, गठन ऊष्मा कहता है किसी पदार्थ का एक मोल को ऑक्सीजन गैस में पूर्ण रूप से जलाने पर जितनी ऊष्मा मुक्त होती है उस पदार्थ के दहन ऊष्मा कहलाता है। तो यहाँ जैसे चौदह में देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह में दो H two O, two H two O है तो दो मोल हाइड्रोजन का जो है ऑक्सीजन में जलता है तो कितना जूल उत्पन्न होता है, चार सौ तिरासी किलो जूल। तो एक हम क्या बोले हैं गठन ऊष्मा के परिभाषा, एक मोल किसी भी पदार्थ के एक मोल ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलने, पूर्ण स्वरूप जलने के पश्चात जितना ऊष्मा देता है उसी को गठन की ऊष्मा कहते हैं। तो दो मोल को जलाने पर चार सौ तिरासी किलो जूल देता है, तो एक मोल जलाने पर उसका आधा देगा। इसी प्रकार फिफ्टीन क्वेश्चन में है, किसी पदार्थ के एक बटा दो मोल को ऑक्सीजन में पूर्ण स्वरूप जलाने पर एक सौ बानवे दशमलव पाँच किलो जूल ऊष्मा मुक्त होती है, तो एक मोल जलाने पर कितना होगा, तो इसका दुगना होगा। इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वह है ए। आपका बुक में जो है कि इसका राइट आंसर दिया हुआ है ऑप्शन बी, जो कि गलत है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन होगा, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया हम पीछे ही बताए हैं कि H2 और Cl2 जो है वह प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के उदाहरण है और HCl बनाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है। विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण हम पीछे बताए हैं एनोड पर होता है। ऑक्सीकरण यानी इलेक्ट्रॉन का ग्रहण ग्रहण करना, ठीक है। तो एनोड जो है इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करता है और कैथोड जो है इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है। हम पीछे बताए हैं, वहाँ पे जाकर देख लीजिएगा। अगला है, लौह धातु पर जिंक धातु की परत बैठाने की क्रिया कहलाती है। जिंक धातु यानी जस्तीकरण, जलीकरण है ये, गैल्वेनीकरण, संक्षारण, जंग लगना। इसका जो राइट आंसर है वह है गैल्वेनीकरण कहते हैं। जिंक धातु की परत जो है गैल्वेनीकरण कहलाता है। जलीकरण नहीं, संक्षारण नहीं, जंग लगना नहीं, गैल्वे गैल्वेनीकरण। अगला क्वेश्चन है वह है गैल्वेनिक सेल में क्या होता है। गैल्वेनिक सेल या फिर विद्युत अपघटन सेल, यह दोनों एक ही। विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है, रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। हाँ, राइट आंसर यही होगा, रासायनिक ऊर्जा जो है वह विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है गैल्वेनिक सेल में। अगला है, शुष्क सेल परिवर्तित करता है। शुष्क सेल क्या परिवर्तित करता है? ऑप्शन ए विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, ऑप्शन बी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। हाँ, इसका भी यही राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में नहीं करता, स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में नहीं करता, गतिज ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा में नहीं करता। दोनों में जैसे देखिए जितना भी सेल है वह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। अगला क्वेश्चन है जो कि लास्ट है इस चैप्टर का, वह है वैद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है, होता है। इलेक्ट्रॉन मुक्त किस किस पर होता है? कैथोड पर, एनोड पर। हम पीछे ही बताए हैं कि इलेक्ट्रॉन का जो मुक्त होता है वह इलेक्ट्रॉन का मुक्त होना एनोड पर होता है, ठीक है। यहाँ तक जो है आपका ये चैप्टर समाप्त हुआ। अब आगे आने वाले वीडियो में हम देखेंगे, जैसे देखिए हम अभी पढ़ चुके हैं रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा परिवर्तन के बारे में। अब आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे ईंधन के बारे में, फ्यूल के बारे में।